Hello friends, welcome to genius GK star. Friends, आज के इस वीडियो में हम gk जीएस के टॉप 35 क्वेश्चन सिलेक्टेड और इम्पोर्टेंट लिए गए हैं। ये क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। अगर आप इनमें से किसी भी क्वेश्चन का आंसर जानते हैं तो अपना आंसर कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो के एंड तक बने रहना। एंड में आप सभी के लिए क्वेश्चन है, उसका आंसर आप सभी को कमेंट करके बताना है। चलिए शुरू करते हैं। तिलक की मृत्यु पर किसने कहा था मेरी सबसे मजबूत दीवार चली गई? तो किसने कहा था? महात्मा गांधी ने। सही आंसर है option number D, Mahatma Gandhi ने। देखिए, महात्मा गांधी ने तिलक की मृत्यु पर कहा था मेरा सबसे मजबूत गढ़ा चला गया है, यानी मेरी सबसे मजबूत दीवार चली गई है। निम्नलिखित में से किसके विरोध में कांग्रेस पार्टी की उग्र शाखा द्वारा स्थापित इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग थी? सही आंसर है ऑप्शन सी, नेहरू रिपोर्ट में। गाजा पट्टी किसके तट के साथ स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, भूमध्य सागर के साथ। गाजा पट्टी यह भूमध्य सागर के तट पर स्थित है और गाजा पट्टी यह भूमध्य सागर के पूर्वी तट पर एक स्वशासी इकाई है जो दक्षिण पश्चिम में मिस्र और पूर्व और उत्तर में इजराइल की सीमा बनाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तमिलनाडु के अंतर्गत आने वाला तट को जाना जाता है डैश के नाम से। सही आंसर है ऑप्शन सी, कोरोमंडल तट के नाम से। देखिए, तमिलनाडु के अंतर्गत आने वाला तट को कहा जाता है कोरोमंडल तट। नेक्स्ट क्वेश्चन, वृक्षों के तनों में रहने वाले जंतु कहलाते हैं डैश के नाम से। सही आंसर है ऑप्शन ए, आर्बोरियल के नाम से। देखिए, वृक्षों के तनों में रहने वाले जंतु यह आर्बोरियल के नाम से जाने जाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? सही आंसर है ऑप्शन डी, प्रकाश वर्ष यह समय मापने की इकाई नहीं है बल्कि यह दूरी मापने की इकाई है। शेष सभी जोड़े सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा के सदस्य निर्वाचित होते हैं डैश। सही आंसर है ऑप्शन ए। देखिए, राज्यसभा के सदस्य यह विधानसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं। सही आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यपाल का कार्यकाल होता है। देखिए, राज्यपाल का कार्यकाल होता है पाँच वर्ष के लिए। सही आंसर है ऑप्शन बी। और राज्यपाल यह जिस दिन अपने कार्यालय में प्रवेश करता है वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पर धारण करता है, यानी जब तक राष्ट्रपति चाहे तो वह अपने पद पर बना रह सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अक्षांश भारत से होकर गुजरता है?
सही आंसर है ऑप्शन सी, कर्क रेखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वेदांग में श्रोत्रग्रह और धर्मसूत्र शामिल हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी, कल्प में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जवाहरलाल नेहरू निम्नलिखित में से किस अखबार से जुड़े थे? सही आंसर है option number D, National Herald से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तिगत सत्याग्रह में विनोबा भावे को पहले सत्याग्रही के रूप में चुना गया था, दूसरा कौन था? सही आंसर है option B, Pandit Jawaharlal Nehru. Next question है, टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? सही आंसर है option A, J L Baird ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दामोदर घाटी निगम कब स्थापित हुई थी? देखिए दामोदर घाटी निगम यह स्थापित की गई थी वर्ष 1948 में। सही आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विदेशी नागरिक को भारत रत्न प्रदान किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए, नेल्सन मंडेला को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तल और अवतल दर्पण किसके उदाहरण हैं? देखिए उत्तल और अवतल दर्पण यह उदाहरण है गोलाकार दर्पण के। सही आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की आयु मापने के लिए निम्नलिखित में से किस विधि का उपयोग किया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यूरेनियम प्रक्रिया की विधि का। नेक्स्ट क्वेश्चन, परमाणु नाभिक की खोज किसके द्वारा की गई थी? डैश। सही आंसर है ऑप्शन ए। देखिए परमाणु नाभिक की खोज की गई थी रदरफोर्ड के द्वारा। सही आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारी जल का रासायनिक सूत्र क्या है? ये भारी जल इसका रासायनिक सूत्र होता है डी टू ओ। सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से किस राजा ने नर्मदा नदी के तट पर हर्ष की सेना को पराजित किया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पुलकेशिन द्वितीय ने। देखिए पुलकेशिन द्वितीय ने नर्मदा नदी के तट पर हर्ष की सेना को पराजित किया था। सही आंसर है ऑप्शन बी। कैलाश मंदिर सबसे बड़ी अखंड संरचनाओं में से एक है डैश। सही आंसर है ऑप्शन बी, एलोरा की गुफाएं। एलोरा की गुफाएं यह भारत के महाराष्ट्र राज्य के औरंगाबाद जिले के पास एलोरा गुफाओं में चट्टान को काटकर बनाए गए मंदिरों में सबसे बड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राजवंश ने एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का संरक्षण किया था?
सही आंसर है ऑप्शन डी राष्ट्रकूट वंश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का मुख्यालय कहाँ है? देखिए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का मुख्यालय है नागपुर में। सही आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे ऊंची मीनार कौन सी है? सही आंसर है ऑप्शन सी कुतुब मीनार। देखिए कुतुब मीनार यह भारत की सबसे ऊंची मीनार है और कुतुब मीनार यह दिल्ली में है। इसका निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरू करवाया था और इसे उनके उत्तराधिकारी इल्तुतमिश ने पूरा किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुचिपुड़ी नृत्य किस राज्य का है? सही आंसर है ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश राज्य का। देखिए कुचिपुड़ी नृत्य यह आंध्र प्रदेश का पारंपरिक शास्त्रीय नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय डायनामाइट लिमिटेड केंद्र कहाँ स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन ए हैदराबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में स्वर्ण मुद्राएं किसने चलाई? सही आंसर है ऑप्शन बी कुषाणों ने। देखिए भारत में पहली बार सोने की मुद्राएं यानी स्वर्ण मुद्राएं कुषाण वंश द्वारा जारी किए गए थे और कुषाण वंश का पहला महत्वपूर्ण शासक कुजुल कडफिसस या कडफिसस प्रथम ने करवाया था। गौतम बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? सही आंसर है ऑप्शन ए शाक्य वंश से। गौतम बुद्ध ये शाक्य वंश के शाही परिवार में इनका जन्म हुआ, जो भारत और नेपाल की सीमा के पास स्थित लुम्बिनी में कपिलवस्तु से शासन किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहतूत रेशम का उत्पादक भारतीय राज्य है डैश। सही आंसर है ऑप्शन सी कर्नाटक राज्य। देखिए भारत में सहतूत रेशम का सबसे ज़्यादा उत्पादन कर्नाटक में होता है और कर्नाटक को रेशम राज्य भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी सेतु स्थित है। देखिए महात्मा गांधी सेतु यह है बिहार राज्य में। सही आंसर है ऑप्शन है बिहार राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सबसे बड़ा है ग्लेशियर हिमनद है? देखिए सबसे बड़ा ग्लेशियर यानी हिमनद है सियाचिन ग्लेशियर। सही आंसर है ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सम्राट अशोक किसके उत्तराधिकारी थे? देखिए सम्राट अशोक ये बिंदुसार के उत्तराधिकारी थे। सही आंसर है ऑप्शन ए बिंदुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे ऊंची मूर्ति है। देखिए भारत की सबसे ऊंची मूर्ति है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी। सही आंसर है ऑप्शन सी। और यह किस राज्य में है और किस नदी के तट पर है, आप सभी को कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जियो और जीने दो किसने कहा? देखिए जियो और जीने दो कहा था महावीर स्वामी ने। सही आंसर है ऑप्शन सी महावीर स्वामी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरहर दाल का जन्म स्थान है। देखिए अरहर दाल का जन्म स्थान है भारतवर्ष। सही आंसर है option number B. Next question है फ्रेंड्स, यह क्वेश्चन आप सभी के लिए है और इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। पटना यानी बिहार किस नदी के किनारे तट पर स्थित है? फ्रेंड्स अगर आपको यह वीडियो पसंद आया इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.